Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, हमारे इंडिया में प्रेग्नेंट महिलाओं के हाव भाव, उनके शरीर, उनके पेट या फिर पैरों को देखकर अंदाज़ा लगाया जाता है कि उनके पेट में लड़का पल रहा है या लड़की पल रही है। ये बातें हमारे पुराने ज़माने से आ रही हैं। कभी ये बातें सही हो जाती हैं और कभी गलत भी हो जाती हैं। दोस्तों, उन्हीं बातों के आधार पर आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि प्रेग्नेंट महिला के पैर में स्वेलिंग है या उसके पैर में सूजन है तो उसे देखकर क्या बताया जा सकता है कि उसके पेट में लड़का पल रहा है या फिर लड़की पल रही है। Pregnancy में पैरों में स्वेलिंग के क्या साइंटिफिक रीजन हो सकते हैं और इससे छुटकारा पाने के क्या उपाय हैं जिससे आपको बहुत हद तक स्वेलिंग से आराम मिलेगा और दर्द भी कम होगा। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि प्रेग्नेंट महिलाओं के पैरों को देखकर हमारे देश में क्या-क्या अंदाजे लगाए जाते थे और मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा अपने Baby boy को लेकर। दोस्तों, हमारे देश में ये बात बहुत पहले से प्रचलित है कि यदि आपकी Pregnancy में आपके Pairon Mein Sujan है तो आपके गर्भ में Baby boy पल रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, ये बातें हमेशा सही नहीं होती, कभी ये बातें गलत और कभी सही भी साबित हो जाती हैं। दोस्तों, कुछ पोषक तत्वों की कमी के कारण हमारे पैरों में सूजन हो जाती है, जिसके कारण लोग इसे Baby boy का symptoms मान लेते हैं, लेकिन यह पूर्णतः गलत है। दोस्तों, यहाँ पे मैं बात करूँ अपनी Pregnancy एक्सपीरियंस की, तो ना मुझे Baby boy के टाइम पे स्वेलिंग हुई थी और ना ही बेबी गर्ल के टाइम पे पैरों में स्वेलिंग हुई थी। दूसरा अंदाज़ा ये लगाया जाता है कि यदि आपकी Pregnancy में आपके पैरों के रोए ज़्यादा बड़े हो गए हों या हार्ड हो गए हों तो आपके गर्भ में Baby boy होने के ये symptoms हैं। लेकिन फ्रेंड्स, ये टोटली गलत है। किसी किसी को पीसीओडी की प्रॉब्लम हो जाती है जिसके कारण बालों की ग्रोथ बढ़ जाती है। मेरी Pregnancy में Baby boy के टाइम भी रोए उतने ही थे और बेबी गर्ल के टाइम पे भी पैरों के रोए उतने ही थे। दोस्तों, हमारे देश में ये बात भी प्रचलित है कि यदि Pregnancy में आपके पैरों में दर्द बना रहता है तो आपके गर्भ में Baby boy होने के ये symptoms हैं। लेकिन फ्रेंड्स, Pregnancy में आपका वजन बढ़ जाता है जिसके कारण आपके वजन का पूरा भार आपके पैरों पर पड़ता है, जिसके कारण पैर में दर्द नॉर्मल सी बात है। इस बात को बेबी गर्ल या बॉय होने के symptoms नहीं माना जा सकता। फ्रेंड्स, कुछ लोगों का कहना ये भी है कि यदि आपके पैरों में खुजली बनी रहती है तो ये Baby boy होने का symptoms है, पर ऐसा कुछ भी नहीं होता क्योंकि इसका साइंटिफिक कोई भी प्रमाण नहीं है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि क्या ऐसे रीजन हैं जिनके कारण Pregnancy में आपके पैरों में सूजन आ जाती है।
दोस्तों, आपके Pairon Mein पीसीओडी के कारण भी सूजन आ जाती है। अगर आपकी बीपी यानी ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो उसके कारण भी Pregnancy में आपके Pairon Mein Sujan आ सकती है। अगर आप में एनीमिया या खून की कमी है तो भी आपके Pairon में या फिर बॉडी में सूजन आ सकती है। या फिर फ्रेंड्स, Pregnancy में आपके शरीर में किसी भी पोषक तत्वों की कमी के कारण भी आपके Pairon में या बॉडी में सूजन आ सकती है। तो ये घबराने वाली बात नहीं है, ये एक नॉर्मल प्रक्रिया है आपकी Pregnancy में। दोस्तों, Pregnancy में कुछ महिलाओं को सूजन आ जाती है और कुछ को नहीं भी आती, लेकिन यदि इस सूजन से आपको कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि बुखार आना, सांस लेने में प्रॉब्लम या फिर आंखों के आसपास स्वेलिंग आ जाना, ये सारी प्रॉब्लम है तो आप ज़रूर डॉक्टर को दिखाएं। इसके लिए आप किसी चीज़ का वेट ना करें। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि यदि आपके Pairon Mein Sujan है तो आपको कौन से ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे आपको इससे ज़्यादा परेशानी ना हो और ये स्वेलिंग कुछ कम हो पाए। यदि आपके Pairon Mein Sujan है तो आप गुनगुने पानी में नमक डालकर उसमें अपने पैरों को कुछ देर तक के लिए रख सकती हैं, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा आराम महसूस होगा और आप बहुत ही अच्छा फील करेंगे और कुछ देर के लिए ये स्वेलिंग चली भी जाएगी। दूसरा बात करेंगे, आप अपने पैरों को आराम दें। दोस्तों, किसी भी जगह में बहुत देर तक खड़ी ना रहें या फिर बैठी ना रहें, इससे आपके पैरों में झुंझुनाहट रह सकती है और आपके पैरों में स्वेलिंग ज़्यादा हो सकती है। इसलिए कोशिश करें कि एक जगह पर आप बैठी या खड़ी ना रहें, कुछ देर में टहलते रहें। हल्का गुनगुना दूध पिएं। दोस्तों, अपनी Pregnancy में आपको पूरी Pregnancy दूध का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इससे आपके पैरों की स्वेलिंग भी खत्म होती है और आपको प्रोटीन और कई तरह के विटामिन्स मिल जाते हैं। इसलिए अपनी Pregnancy में गुनगुना दूध ज़रूर शामिल करें। दोस्तों, अपने खाने में आप सोडियम की मात्रा को कम कर दें। सोडियम आपको नमक से मिलता है। अपने खाने में नमक को कम करें और पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा करें। पोटेशियम आपको पालक, दही, इन सारी चीज़ों से मिल जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा अपनी Pregnancy में पानी पिएं, जिससे आपका बेबी भी बहुत अच्छी तरह से विकसित हो पाएगा और आप भी अपने शरीर को हाइड्रेट रख पाएंगे। दोस्तों, Pregnancy में आई इस स्वेलिंग से आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डिलीवरी के बाद ये धीरे-धीरे चला जाता है और यदि आप अपने खाने पीने का ध्यान रखते हैं तो ये आपको ज़्यादा परेशान भी नहीं करता। दोस्तों, यदि आपकी Pregnancy में आपको Pairon Mein स्वेलिंग है तो आप टहलना बिल्कुल ना छोड़ें। सूजन के कारण आपको टहलने में परेशानी हो सकती है, फिर भी आप पाँच या दस मिनट कोशिश करें कि ज़रूर टहलें। दोस्तों, Pregnancy में पानी की मात्रा बढ़ाने के साथ-साथ कोशिश करें कि आप चाय और कॉफ़ी को छोड़ दें। अगर नहीं छोड़ पा रही हैं तो उसकी मात्रा बिल्कुल कम कर दें।
तो दोस्तों, इस तरह से हम कह सकते हैं कि Pairon Mein स्वेलिंग को जेंडर प्रेडिक्शन में नहीं लिया जा सकता, ये बस एक गेस होता है या फिर लोगों के द्वारा कही गई बातें होती हैं। तो फ्रेंड्स, यदि वीडियो में बताई गई बातें आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपके यहाँ पैरों को लेकर क्या बातें प्रचलित हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे और लोगों को भी इसका नॉलेज हो पाए। ये सारी बातें केवल कहने के लिए होती हैं, प्रैक्टिकली इसको ना लें। आगे क्या होने वाला है बेटा या बेटी, आप इस सोच में अपनी Pregnancy को बर्बाद ना करें, अपनी Pregnancy को पूरी तरह से इंजॉय करें और उसे स्वस्थ और पोषण युक्त बनाने की कोशिश करें। फ्रेंड्स, इसी तरह की Pregnancy, डिलीवरी और बेबी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल Deepa soni dot com को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।